तो यहाँ पे आप में से काफ़ी लोग एक सवाल पूछे हैं कि भाई 99 रुपीज़ का जो रिचार्ज है होता है airtel का, तो वो 99 रुपीज़ का रिचार्ज अगर हम करा लेते हैं तो उसके बाद क्या बैंक का मैसेज हमारे पास आएगा? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, दो रीजन होता है, तो एक रीजन में बैंक का मैसेज आ भी सकता है और एक रीजन में नहीं आएगा। तो दोनों रीजन्स कौन सा है तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ। और अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आपके दिमाग से कन्फ्यूजन जो है दूर हो जाएगा और आप जान पाएंगे कि 99 रुपीज़ का जो रिचार्ज पे बैंक का मैसेज आएगा या नहीं आएगा। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आपको वीडियो कंप्लीट देखना होगा। तो यहाँ वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। अगर कोई भी पार्ट आप मिस कर देते हैं और मिस करने के बाद अगर आपको समझ में नहीं आता है और आप कमेंट करके पूछेंगे तो मैं फिर वही बोलूँगा कि भाई आप वीडियो सही से देख लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों सवाल एक ही है कि 99 रुपीज़ का रिचार्ज पे बैंक का मैसेज आएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम 99 रुपीज़ का जो रिचार्ज कराते हैं तो हमारा जो सिम होता है वो 28 दिनों के लिए एक्टिव रह जाता है, मतलब वो एक्टिव हो जाता है और उसमें मतलब कॉल वगैरह आ सकता है, आप किसी को कॉल कर सकते हैं। तो बैंक का जो मैसेज होता है तो बहुत ऐसे मैसेज होता है जो कि फ्री होता है। तो यहाँ पे अगर आप 99 रुपीज़ का रिचार्ज कराते हैं और उसके बाद बैंक का जो मैसेज आने का बारी होता है तो जितना भी फ्री वाला मैसेज होता है तो सारा का सारा मैसेज जो है आपके नंबर पे आएगा। मान लीजिए कि अपना अकाउंट में पैसे डालते हैं या पैसे निकालते हैं या कोई भी ट्रांजैक्शन वगैरह करते हैं तो जितना ही मैसेज होता है वो पूरा का पूरा मैसेज जो है फ्री होता है। तो उस तरह का सारा का सारा मैसेज आपके पास आएगा। लेकिन वहीं पर कुछ मैसेज ऐसे भी होते हैं जो कि पेड होते हैं, जिससे मतलब जो है जिसको आने में आपके फ़ोन पर अगर मैसेज आता है तो उसको कुछ चार्ज चाहिए होता है जो कि आपके नंबर से करता है। तो आपके नंबर पे अगर कोई बैलेंस होता है तो उससे वो काट लेता है। और उस सिचुएशन में अगर आप 99 रुपीज़ का रिचार्ज कराए होते हैं तो वो रिचार्ज कोई मायने नहीं रखता है। तो उसके लिए आपको जो है कोई अलग से रिचार्ज कराना होगा जो कि रिचार्ज फ्री होता है, या मतलब मान लीजिए कि आपके नंबर पे एसएमएस पैक फ्री होना चाहिए, तो उस सिचुएशन में आपके नंबर पे जो पेड वाला मैसेज होता है वो पेड मैसेज आ जाएगा। मान लीजिए कि आप गूगल पे या फ़ोन पे मतलब इस्तेमाल करते हैं और 99 रुपीज़ का रिचार्ज कराए हैं और अब चाहते हैं कि 99 रुपीज़ का रिचार्ज पे गूगल पे और फ़ोन पे वेरीफाई कर लेने का, मतलब बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा गूगल पे और फ़ोन पे जो है इनएक्टिव होता है और उसको जो लॉगिन करने के लिए फिर से हमें उसमें वेरीफाई करना होता है। और जैसे हम वेरीफाई करते हैं तो हमारे नंबर पे एक ओटीपी आता है और उस ओटीपी को वहाँ पे डाल के हम उसमें वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो 99 रुपीज़ का रिचार्ज अगर आप कराए रहते हैं और उसके अलावा कोई उसमें मैसेज पैक नहीं रहता है तो उस सिचुएशन में आप मतलब जो है फ़ोन पे या गूगल पे इसको भी वेरीफाई नहीं कर सकते, क्योंकि फ़ोन पे और गूगल पे का जो मैसेज होता है वो चार्जेबल होता है, उसमें मतलब जो है कुछ पैसे करते हैं या मतलब जो है उस सिचुएशन में आपके उस नंबर पे मैसेज पैक फ्री होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे 99 रुपीज़ का रिचार्ज पे ना तो आपका मैसेज फ्री होता है और ना मतलब जो है उसमें कोई ऐसा बैलेंस होता है जिससे आपका मैसेज के लिए पैसे काटा जा सके। तो उस सिचुएशन में आप फ़ोन पे और गूगल पे में वेरीफाई नहीं कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे कोई पैड वाले मैसेज होता है जिसमें चार्ज करता है तो उस तरह के मैसेज आपके फ़ोन पे नहीं आएगा जब तक आप उसमें कोई एसएमएस पैक नहीं डलवा लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कुल मिला के मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि ये 99 रुपीज़ का जो रिचार्ज होता है उस रिचार्ज पे बस फ्री वाले मैसेज आपके फ़ोन पे आ सकता है, लेकिन कोई चार्जेबल मैसेज होता है जिसमें पैसे करते हैं, जैसे कि मान लीजिए फ़ोन पे या गूगल पे या पेटीएम हो गया, तो इन सही है पैसे कुछ करते हैं तो उस तरह के मैसेज आपके फ़ोन पे नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि ये 99 रुपीज़ का जो airtel का रिचार्ज होता है उस रिचार्ज से क्या बैंक का मैसेज हमारे पास आएगा या नहीं आएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं और इस तरह इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।